ओम शांती, मीठे बच्चे, आज की मुरली, 17 फरवरी दो हजार चौबीस दिन शनिवार की प्रातह मुरली मीठे बच्चे पावन बनने के लिए एक है याद का बल, दूसरा है सजाओं का बल, तुम्हें याद के बल से पावन बन उंच पदपाना है प्रशना बाप रुहानी सर्जन है, वह तुम्हें कौन सा धीरत देने आये हैं? उत्तर, जैसे वह सर्जन रोगी को धीरत देते हैं कि अभी बीमारी ठीक हो जाएगी, ऐसे रुहानी सर्जन भी तुम बच्चों को धीरत देते हैं बच्चे, तुम माया की बीमारी से घबराओ नहीं, सर्जन दवा देते हैं, तो यह बीमारियां सब बाहर निकलेंगी, जो ख्यालात अज्ञान में भी नहीं आये होंगे, आएंगे. लेकिन तुम्हें सब सेहन करना है. थोड़ा मेहंत करो, तुम्हारे अब सुख के दिन आये की आये. ओम शांती बेहत का बाप सभी बच्चों को समझाते हैं, तुम सब को पैगाम पहुचाना है, कि अब बाप आये हैं. बाप धीरज दे रहे हैं, क्योंकि भक्ती मार्ग में बुलाते हैं, बाबा आओ, लिबरेट करो, दुख से छुड़ा. तो बाप धीरज देते हैं, बाकी थोड़े रोज हैं. कोई की बीमारी छूटने पर होती है, तो कहते हैं, अब ठीक हो जाएगी. बच्चे भी समझते हैं, कि इस चीची दुनिया में बाकी थोड़ा रोज हैं, फिर हम नई दुनिया में जाएंगे. उसके लिए हमको लायक बनना है, फिर कोई भी रोग आदी तुमको नहीं सताएंगे. बाप धैर्य देकर कहते हैं, थोड़ी महंत करो. और कोई नहीं जो ऐसे धीरज दे. तुम ही तमो प्रधान हो गए हो. अब बाप आये हैं, तुमको फिर से सतो प्रधान बनाने के लिए. अभी सभी आत्माएं पवित्र बन जाएंगी, कोई योग बल से, कोई सजाओं के बल से. सजाओं का भी बल है ना. सजाओं से जो पवित्र बनेंगे, उनका पद कम हो जाएगा. तुम बच्चों को श्रीमत मिलती रहती है. बाप कहते हैं मामे कम याद करो, तुम्हारे सब पाप भस्न हो जाएंगे. अगर याद नहीं करेंगे, तो पाप सौ गुणा बन जाएगा, क्योंकि पाप आत्मा बन तुम मेरी निंदा कराते हो. मनुष्य कहेंगे इनको इश्वर ऐसी मत देते हैं, जो आसुरी चलन दिखाते हैं. लाही चाढ़ी उत्राव चढ़ाव भी होता है ना. बच्चे हार भी खाते हैं, अच्छे अच्छे बच्चे भी हार खाते हैं, तो पाप कट्टे ही नहीं हैं, फिर भोगना भी पड़ता है. यह बहुत चीची दुनिया है, इसमें सब कुछ होता रहता है. बाप को बुलाते ही हैं कि बाबा आकर हमको भविश्य नई दुनिया के लिए रास्ता बताओ. बाबा जानते हैं, उस तरफ है पुरानी दुनिया, इस तरफ है नई दुनिया. तुम हो नया. अब तुम पुरुशोत्तम बनने के लिए चल रहे हो. तुम्हारा इस पुरानी दुनिया से लंगर उठ गया है. तो जहां जा रहे हो उस धर को ही याद करना है. बाप ने कहा है मेरे को याद करने से तुम्हारी कट उतरेगी. या तो है योगबल या सजाएं. हर एक आत्मा पवित्र तो जरूर बननी है. पवित्र बनने बिगर वापिस तो कोई जा नहीं सकते. सबको अपना अपना पाट मिला हुआ है. बाप कहते हैं यह है तुम्हारा अंतिन जन्व. मनुष्य कहते हैं कलियोग अजुन छोटा बच्चा है. गोया मनुष्य अभी इससे भी और दुखी होंगे. तुम संद्वमेगी ब्राहमन समझते हो यह दुखधाम तो अभीक्त महोना है. बाप धीरस देते हैं. कल पहले बाप ने कहा था मामेकम, मुझे याद करो तो पापों की कट उतर जाएगी. यह मैं गैरंटी करता हूँ. यह भी समझाते हैं, कलियुग का विनाश जरूर होना है और सत्युग भी जरूर आना है. खातिरी मिलती है, बच्चों को निश्चय भी है. परंटु याद न ठहरने के कारण कोई न कोई विकर्म कर लेते हैं. कहते हैं बाबा क्रोध हा जाता है, इसको भी भूत कहा जाता है. पांच भूत दुख देते हैं इस रावन राज्ज में. यह पिछाडी का हिसाब किताब भी चुक्तू करना है, जिनको आगे कभी काम विकार नहीं सताता था, उनको भी बीमारी इमर्ज हो जाती है. कहते हैं आगे तो ऐसा विकल्प कभी नहीं आया, अब क्यों सताता है? यह ज्यान है न? ज्यान सारी बीमारी को बाहर निकालता है. भक्ती सारी बीमारी को नहीं निकालती. यह है ही अशुद्ध विकारी दुनिया, एक सौ परसेंट अशुद्धता है. एक सौ परसेंट पतित से फिर एक सौ परसेंट पावन होना है. एक सौ परसेंट भरश्टाचारी से एक सौ परसेंट पावन शृष्ठाचारी दुनिया बननी है. बाप कहते हैं मैं आया हूँ तुम बच्चों को शांतिधाम सुखधाम ले चलने के लिए. तुम मुझे याद करो और स्रिष्टी चक्र को फिराव कोई भी विकर्म नहीं करो जो गुण इन देवताओं में हैं ऐसे गुण धारन करने है बाबा कोई तकलीफ नहीं देते है कोई-कोई घरों में भी इविल सोल होती है तो आग लगा देती है, नुकसान करती है इस समय मनुष्य ही सब इविल है न स्थूल में भी कर्मभोग होता है आत्मा एक दो को दूख खदेती है शरीर द्वारा शरीर नहीं है तो भी दूख देती है बच्चों ने देखा है जिसको घोस्ट कहते हैं वह सफेद छाया मुवाफिक देखने में आते हैं परन्तु उनका कुछ ख्याल नहीं करना होता है तुम जितना बाप को याद करेंगे उतना यह सब क्म होते जाएंगे यह भी हिसाब किताब है न घर में बच्चियां कहती हैं हम पवित्र रहना चाहती हैं यह आत्मा कहती है और जिन में ज्यान नहीं है वह कहते हैं पवित्र नहीं बनो फिर जगड़ा हो पड़ता है कितना हंगामा होता है अब तुम पवित्र आत्मा बन रहे हो वह हैं अपवित्र तो दूख खदेते हैं है तो आत्मा न उनको कहा जाता है इविल आत्मा शरीर से भी तो बिगर शरीर भी दूख देते हैं ज्यान तो सहज है स्वदर्शन चक्रधारी बनना है बाकी मुख्य है पवित्रता की बाद इसके लिए बाप को खुशी से याद करना है रावन को इविल कहेंगे न इस समय यह दुनिया है ही इविल एक दो से अनेक प्रकार के दुख पाते रहते हैं इविल पतित को कहा जाता है पतित आत्मा में भी पांच विकार अनेक प्रकार के होते हैं कोई में विकार की आदत, कोई में क्रोध की आदत कोई में तंग करने की आदत, कोई में नुकसान करने की आदत होती है कोई में विकार की आदत होगी, तो विकार न मिलने कारण क्रोध में आकर बहुत मारते भी है यह दुनिया ही ऐसी है तो बाप आकर धीरज देते हैं, हे आत्माएं, बच्चों धीरज धरो, मुझे याद करते रहो और दैवी गुन भी धारण करो ऐसे भी नहीं कहते हैं कि धंधा आदी नहीं करो जैसे मिलेटरी वालों को लड़ाई में जाना पड़ता है, तो उन्हों को भी कहा जाता है, शिव बाबा की याद में रहो गीता के अक्षरों को उठाएं वह समझते हैं, हम युद्ध के मैदान में मरेंगे, तो स्वर्ग में जाएंगे, इसलिए खुशी से लड़ाई में जाते हैं परन्तु वह तो बात ही नहीं अब बाबा कहते हैं, तुम स्वर्ग में जा सकते हो, सिर्फ शिव बाबा को याद करो याद तो एक शिव बाबा को ही करना है, तो स्वर्ग में जरूर जाएंगे जो भी आते हैं, भल फिर जाकर पतित बनते हैं, तो भी स्वर्ग में जरूर आएंगे सजाए खाकर पावन बनकर फिर भी आएंगे जरूर बाप रहमदिल है न बाप समझाते हैं कोई विकर्म न करो तो विकर्माजीत बनेंगे यह लक्षमीनारायन विकर्माजीत है न फिर रावन राज्य में विकर्मी बन जाते हैं विक्रम संवत शुरू होता है न मनुश्यों को तो कुछ भी पता नहीं है तुम बच्चे अभी जानते हो यह लक्ष्मी नारायन विकरमाजीत बने है कहेंगे विकरमाजीत नमबर वन फिर 2500 वर्ष के बाद विकरम संवत शुरू होता है मोहजीत राजा की कहानी है न बाप कहते हैं नश्टो मोहा बनो मामे कम याद करो तो पाप कटेंगे जो 2500 वर्ष में पाप हुए है वह 50-60 वर्ष में तुम स्वयन को सतोप्रधान बना सकते हो अगर योगबल नहीं होगा तो फिर नमबर पीछे हो जाएंगे माला तो बहुत बड़ी है भारत की माला तो खास है जिस पर ही सारा खेल बना हुआ है इसमें मुख्य है याद की यात्रा और कोई ततलीफ नहीं है भक्ती में तो अनेकों से बुद्धियोग लगाते हैं यह सब है रचना उनकी याद से किसका भी कल्यान नहीं होगा बाप कहते हैं किसको भी याद नहीं करो जैसे भक्ती मार्ग में पहले सिर्फ तुम भक्ती करते थे अब फिर पिछाडी में भी मुझे याद करो बाप कितना क्लियर समझाते हैं आगे थोड़े ही जानते थे अभी तुमको ज्यान मिला है बाप कहते हैं और संद तोड एक संद जोडो तो योग अगनी से तुम्हारे पाप भस्म हो जाएंगे पाप तो बहुत करते आये हो काम कटारी चलाते हो एक दो को आदिमध्यंत दुख देते आये हो मूल बात है काम कटारी की यह भी ड्रामा है न ऐसे भी नहीं कहेंगे ऐसा ड्रामा क्यों बना यह तो अनादी खेल है इसमें मेरा भी पाठ है ड्रामा कब बना, कब पूरा होगा यह भी नहीं कह सकते यह तो आत्मा में पाट भरा हुआ है आत्मा की जो प्लेट है वह कब घिस्ती नहीं है आत्मा अविनाशी है उसमें पाट भी अविनाशी है द्रामा भी अविनाशी कहा जाता है बाप जो पुनरजन्म में नहीं आते हैं वो ही आकर सब रास समझाते हैं स्रिष्टी के आदिमध्यन्त का रास कोई भी नहीं समझा सकते न बाप का आक्यूपेशन न आत्मा का कुछ भी जानते नहीं यह स्रिष्टी का चक्र फिरता ही रहता है अब पुरुशोत्तम संगम्युग है जब सब मनुष्य मात्र उत्तम पुरुश बन जाते हैं शांतिधाम में सब आत्माएं पवित्र उत्तम बन जाती हैं शांतिधाम पावन है न नई दुनिया भी पवित्र है वहां शांती तो है ही फिर शरीर मिलने से पाट बजाते हैं यहां हम जानते हैं हर एक को पाट मिला हुआ है वह हमारा घर है, शान्ती में रहते हैं यहां तो पाट बजाना है अब बाप कहते हैं भक्ती मार्ग में तुमने मेरी अव्यभिचारी पूजा की दोखी नहीं थे अभी व्यभिचारी भक्ती में आने से तुम दोखी बन पड़े हो अब बाप कहते हैं दैवी गुन धारण करो फिर भी आसुरी गुन क्यों? बाप को बुलाया कि हमको आकर पावन बनाओ फिर पतित क्यों बनते हो? उसमें भी खास काम को जरूर जीटना है तो तुम जगत जीट बनेंगे मनुष्य तो भगवान के लिए कह देते हैं आपे ही पूज आपे ही पुजारी गोया उनको नीचे ले आते हैं ऐसे पाप करते करते महाविकारी दुनिया बन जाती है गरूर पुरान में भी रौरव नर्ग कहते हैं जहां बिच्छू टिंडन सब काटते रहते हैं शास्त्रों में क्या-क्या बैठ दिखाया है यह भी बाप ने समझाया है यह शास्त्र आदी सब भक्ति मार्के हैं इनसे कोई भी मेरे साथ नहीं मिलते हैं और ही तमोप्रधान बन पड़े हैं इसलिए मुझे बुलाते हैं कि आकर पावन बनाओ तो पतित थहरेना हो जाते हैं रावन पर विजय पाकर रामराज्य में आ जाते हैं बाप कहते हैं काम पर जीत पाव इस पर ही हंगामा होता है गाते हैं अमरित छोड़ विश क्यों खाते हो अमरित नाम सुनकर समझते हैं गवमुख से अमरित निकलता है अरे गंगा जल को थोड़े ही अमरित कहा जाता है यह तो ग्यान अमरित की बात है स्त्रीपती के चरण धोकर पीती है उनको भी अमरित समझते हैं अगर अमरित है तो फिर हीरे समान बनेना यह तो बाप ग्यान देते हैं जिससे तुम हीरे जैसा बनते हूं पानी का नाम कितना बाला कर दिया है तुम ज्यान अम्रित पिलाते वह पानी पिलाते हैं तुम ब्राह्मनों का किसको भी पता नहीं है वह कौर्व पांडव कहते हैं परन्तु पांडवों को ब्राह्मन थोड़े ही समझते हैं गीता में ऐसे अक्षर है नहीं, जो पांडवों को ब्राह्मन समझें बाप बैठ सब शास्त्रों का सार समझाते हैं बच्चों को कहते हैं शास्त्रों में जो कुछ पढ़ा है और जो कुछ मैं सुनाता हूँ उसको जज करू तुम जानते हो आगे हम जो सुनते थे वह राम था, अब राइट सुनते हैं बाप ने समझाया है तुम सब सीताएं अथवा भक्तिया हों भक्ति का फल देने वाला है राम भगवान कहते हैं मैं आता हूँ फल देने तुम जानते हो हम स्वर्ग में अपार सुख भोगते हैं उस समय बाकि सब शांति-धाम में रहते हैं शांती तो मिलती है न वहाँ विष्व में सुख्शानति प्वित्रता सब कुछ है तुम समझाते हो जबकि विष्व में एक धर्म था तब ही शांती थी फिर भी समझते नहीं है ठहरता कोई मुश्किल है पिछाडी में बहुत आएंगे जाएंगे कहा यह एक ही हट्टी है जैसे दुकानदार की चीज अच्छी होती है तो दाम एक होता है यह तो शिवबाबा की हट्टी है वह है निराकार ब्राहमा भी जरूर चाहिए तुम कहलाते हो ब्राहमा कुमार कुमारिया शिव कुमारिया तो नहीं कहला सकते हो ब्राहमन भी जरूर चाहिए ब्राहमन बनने बिगर देवता कैसे बनेंगे अच्छा मीठे मीठे सिकील धे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रुखानी बाप की रुखानी बच्चों को नमस्ते धार्णा के लिए मुख्यसार एक देवताओं जैसे गुन स्वय में धारन करने हैं अंदर जो भी इविल संसकार हैं क्रोध आदी की आदत है उसे छोड़ना है विकर्मा जीत बनना है इसलिए अब कोई भी विकर्म नहीं करना है दो हीरे समान श्रिष्ट बनने के लिए ज्यान अमरित पीना और पिलाना है काम विकार पर संपूर्ण विजय पानी है स्वय को सतोप्रधान बनाना है याद के बल से सब पुराने हिसाब किताब चुप्तू करने हैं वर्दान बुद्धी को मेरे पन के फेरे से निकाल उलजनों से मुक्त रहने वाले न्यारे प्रस्टी भव जब बुद्धी कहां भी उलजन में आती है तो समझ लो जरूर कोई न कोई मेरा पन है जहां मेरा आया वहां बुद्धी का फेरा हुआ ग्रिहस्थी बनकर सोचने से गड़बड होती है इसलिए बिलकुल न्यारे और ट्रस्टी बन जाओ ये मेरा पन मेरा नाम खराब होगा, मेरी गलानी होगी यह सोचना ही उलजना है फिर जितना सुलजाने की कोशिश करेंगे उतना उलजते जाएंगे इसलिए ट्रस्टी बन इन उलजनों से मुक्त हो जाओ भगवान के बच्चे कभी उलजनों में नहीं आ सकते स्लोगन बड़े बाप के बच्चे हो इसलिए न तो छोटी दिल करो और न छोटी बातों में घबराओ